नमस्कार, सुप्रभात। आप सुन रहे हैं Jk News Network और मॉर्निंग बुलेटिन में मैं हूं आपके साथ प्रभा शर्मा। सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को तीनों कृषि कानूनों के अमल पर रोक लगा दी। साथ ही एक एक्सपर्ट कमेटी बनाई जो सरकार और किसानों से बातचीत करके दो महीने में कोर्ट को रिपोर्ट देगी। कमेटी बनाने के हाई कोर्ट के फैसले पर केंद्र सरकार ने कहा कि अब आगे कोर्ट का जो भी फैसला आएगा वह मान्य होगा, लेकिन दूसरी ओर किसानों ने कमेटी के सामने बात रखने से ही इनकार कर दिया। किसान नेता राकेश टिकैत और डॉक्टर दर्शन पाल सिंह ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा बनाई गई कमेटी के चारों सदस्य नए कृषि कानूनों का खुलेआम समर्थन करते रहे हैं। ये सरकारी लोग हैं, इसलिए आंदोलन खत्म नहीं होगा, बल्कि 26 जनवरी को राजपथ पर परेड की तैयारियां और तेज की जाएंगी। कमेटी में भारतीय किसान संघ के अध्यक्ष भूपिंदर सिंह मान, अंतर्राष्ट्रीय खाद्य नीति अनुसंधान संस्थान के डॉक्टर प्रमोद कुमार जोशी, कृषि अर्थशास्त्री अशोक गुलाटी और महाराष्ट्र के शेतकारी संगठन के अध्यक्ष अनिल घनवट हैं। Chief justice S A Bobde की अध्यक्षता वाली पीठ ने कमेटी को 10 दिन में काम शुरू करने के आदेश दिए हैं। सुनवाई के दौरान सरकार की ओर से सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कोर्ट को बताया, कुछ लोग भ्रम फैला रहे हैं कि किसानों की जमीन छीन ली जाएगी, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में अनुबंध केवल फसल का होगा, जमीन का नहीं। कोर्ट ने कहा कि सरकार किसान दोनों अपना पक्ष कमेटी के सामने रखे। अब रुक करते हैं राज्य से जुड़ी कुछ बड़ी खबरों पर। ओरमांझी के जीराबार पलास पतरा जंगल से महिला की सिर कटी लाश मिलने के नौ दिन बाद पुलिस ने सिर को ढूंढ निकाला। मुख्य आरोपी शेख बिलाल की पहली पत्नी साबो खातून की निशानदेही पर पुलिस ने चंदवे में एक खेत में गाड़ कर रखे सिर को बरामद किया। मृतका के भाई शमशेर ने उसकी पहचान सूफिया परवीन के रूप में की। पुलिस की पूछताछ में साबो ने बताया कि सूफिया ने पति बिलाल पर दहेज प्रताड़ना का केस दर्ज कराया था। इसके बाद अवैध हथियार के साथ उसे गिरफ्तार भी करवा दिया। इसीलिए बिलाल ने 2 जनवरी को रात गला दबाकर सूफिया की हत्या कर दी। इस मामले में उसका हाथ नहीं है। हालांकि पुलिस का मानना है कि बिलाल ने पहली पत्नी साबो के साथ मिलकर सूफिया की हत्या की है। देर रात दोनों ने बाइक से शव को ले जाकर जंगल में फेंक दिया। गला काट कर सिर को एक किलोमीटर दूर खेत में गाड़ दिया। गौरतलब है कि तीन जनवरी को पुलिस को जीराबार पलास पतरा जंगल में महिला की सिर कटी लाश मिली थी। चान्हो थाना क्षेत्र के चटवल गांव के मोहम्मद कुतुबुद्दीन और राबिया खातून ने उनकी पहचान की अपनी बेटी सूफिया परवीन के रूप में। उन्होंने बताया कि सूफिया ने चंदवे के शेख बिलाल से प्रेम विवाह किया था और वो गायब है। पुलिस ने बिलाल को तलाशा तो वो गायब मिला। इसके बाद पहली पत्नी और दो बेटे को हिरासत में लेकर कड़ी पूछताछ की तो सिर बरामद हुआ।
उधर हजारीबाग शेख भिखारी मेडिकल कॉलेज की प्रथम वर्ष की छात्रा पूजा भारती की हत्या कर दी गई है। मंगलवार को पतरातू डैम से उसका शव मिला। उसके हाथ पैर रस्सी से बंधे हुए थे और गर्दन पर कपड़ा लिपटा हुआ था। पुलिस के मुताबिक हत्या कर उसका शव डैम में फेंका गया है। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए रामगढ़ सदर अस्पताल भेज दिया है। घटनास्थल से छात्रा का बैग मिला है, जिसमें दवा, कैंची, ग्लव्स और रस्सी मिली है। पुलिस ने उस ऑटो ड्राइवर और ऑटो में सवार युवक को हिरासत में लिया है, जिससे वो हॉस्टल के गेट से गई थी। उसकी मां पारा शिक्षक अर्चना देवी ने बताया कि सोमवार सुबह साढ़े आठ बजे पूजा ने वीडियो कॉल पर बात की थी। उसने कहा था कि आज परीक्षा है, इसके बाद बात करेगी। दोपहर करीब तीन बजे फोन लगाया तो मोबाइल बंद मिला। परिजनों का आरोप है कि हत्या में मेडिकल कॉलेज के ही किसी छात्र का हाथ है। दल बदल मामले में बाबूलाल मरांडी की मुश्किलें कम नहीं हो रही हैं। विधायक दीपिका पांडे सिंह की शिकायत पर स्पीकर ट्रिब्यूनल में अब उनके खिलाफ चौथा मामला दर्ज किया गया है। इस मामले में बाबूलाल को नोटिस जारी किया गया है। उन्हें 21 जनवरी को दोपहर एक बजे तक दीपिका पांडे सिंह की शिकायत पर खुद या वकील के माध्यम से अपना पक्ष रखने को कहा गया है। नोटिस में कहा गया है कि उन्होंने समय पर अपना पक्ष नहीं रखा तो ट्रिब्यूनल एक पक्षीय फैसला देने को बाध्य हो जाएगी। उधर स्पीकर ट्रिब्यूनल ने विधायक दीपिका को भी पक्ष रखने को कहा है। विधानसभा की ओर से भेजे गए पत्र में कहा गया है कि उन्होंने 30 दिसंबर को जो शिकायत की थी, उसे संविधान की दसवीं अनुसूची के तहत दर्ज किया गया है, इसलिए वो 21 जनवरी को अपना पक्ष रखें। इसके अलावा विधायक प्रदीप यादव को भी नोटिस जारी कर पक्ष रखने को कहा गया है। कोरोना महामारी के खिलाफ निर्णायक जंग देश में मंगलवार से यानी कल शुरू हो गई। दुनिया के सबसे बड़े दवा निर्माता सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के पुणे स्थित संयंत्र से कोरोना वैक्सीन कोविशील्ड की पहली खेप देश के तेरह शहरों में पहुंची है। नागरिक उड्डयन मंत्री हरदीप पुरी ने बताया कि Air India, SpiceJet, IndiGo airlines के विशेष विमानों से कोविशील्ड के छियावन दशमलव पाँच लाख डोज पुणे से रवाना किए गए। ये वैक्सीन दिल्ली, चेन्नई, कोलकाता, गुवाहाटी, शिलोंग, अहमदाबाद, हैदराबाद, विजयवाड़ा, भुवनेश्वर, पटना, बेंगलुरु, लखनऊ और चंडीगढ़ पहुंच गई है। झारखंड में कोरोना वैक्सीन की पहली खेप बुधवार यानी आज सुबह नौ बजे विशेष विमान से पहुंचेगी रांची। यहां से इसे नामकुम वैक्सीन सेंटर भेजा जाएगा। पहली खेप में वैक्सीन की 16,200 वायल मिली है। एक वायल में 10 डोज होगी, यानी एक दशमलव बासठ लाख लोगों का टीकाकरण हो जाएगा। State immunisation officer doctor Ajit Prasad ने बताया कि सबसे ज्यादा वैक्सीन रांची और सिंहभूम जिले को मुहैया कराई जाएगी। बुधवार को ही देवघर और पलामू रीजनल वैक्सीनेशन सेंटर की दो गाड़ियां आएंगी, जो संथाल और पलामू प्रमंडल के सभी जिलों के लिए वैक्सीन ले जाएगी। तो ये थी अब तक की कुछ खास खबरें। आगे और भी दिन भर की ऐसी अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ Jk News Network.